Welcome friends, आज के वीडियो में हम देखेंगे साइंस के महत्वपूर्ण 40 क्वेश्चन को, जो कि आपके रेलवे के एग्जाम में पूछे जाने की बहुत ज़्यादा संभावना है। तो चलिए मैं इस वीडियो को शुरू करता हूं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, पेट्रोल का मिश्रण है। पेट्रोल किसका मिश्रण है ये आपको बताना है। दोस्तों इन प्रश्नों को आप भी हमारे साथ आंसर करते चलें और वीडियो के अंत में ज़रूर बताएं कि आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा एल्केन का। हमारा अगला प्रश्न है, पॉलीथीन प्राप्त होता है। तो पॉलीथीन किससे प्राप्त होता है ये आपको बताना है। तो यह प्राप्त होता है एथिलीन के बहुलीकरण से। हमारा अगला प्रश्न है, किस संश्लेषित रेशा को कृत्रिम सिल्क के नाम से जाना जाता है? तो यह जाना जाता है रेयॉन को। हमारा अगला प्रश्न है, पीतपिंड कहाँ पाई जाने वाली कोशिकाओं की सहित है? तो यह है अंडाशय की। हमारा अगला प्रश्न है, जैव कोशिका में निम्न में से क्या अनुपस्थित होता है? क्या अनुपस्थित होता है ये आपको बताना है। तो यह केंद्र, सेलुलोज की कोशिका भित्ति और माइटोकॉन्ड्रिया, ये तीनों अनुपस्थित रहते हैं। ये क्वेश्चन बार-बार एग्जाम में पूछे जाता है दोस्तों, इसलिए आप इसे याद कर लेंगे। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। हमारा अगला प्रश्न है, प्रत्यक्ष ऊतक जो हड्डियों को एक साथ पकड़े रहते हैं उन्हें कहते हैं, क्या कहा जाता है ये आपको बताना है। तो यह कहा जाता है स्नायु यानी लिगामेंट को। हमारा अगला प्रश्न है, प्रकमित कोशिका मृत्यु की कोशिकाओं और आणविक नियंत्रण को कहते हैं, क्या कहते हैं ये आपको बताना है। तो यह कहा जाता है एपोटोसिस। हमारा अगला प्रश्न है, मानव शरीर के कौन से अंग से लसिका कोशिकाएं बनती है? तो यह बनता है तिल्ली से। हमारा अगला प्रश्न है, डीएनए में नहीं पाया जाता, क्या नहीं पाया जाता ये आपको बताना है डीएनए में। तो यहाँ यूरेसिल नहीं पाया जाता है, एडेनिन और गुआनिन पाया जाता है, ये आप याद रखेंगे। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों एग्जाम के लिए। आप जितने प्रश्न मैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ वो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाने की बहुत ज़्यादा संभावना है, तो उन प्रश्नों को आप याद रखेंगे। हमारा अगला प्रश्न है, मानव जीनोम का अनुक्रम सफलतापूर्वक किया गया, कहाँ किया गया, कब किया गया, ये आपको बताना है। तो यह किया गया था सन 2001 ईस्वी में। हमारा अगला प्रश्न है, जीव के उत्पत्ति के समय पृथ्वी का वातावरण था, कैसा वातावरण था ये आपको बताना है। तो वहाँ का वातावरण था अपाचयक। हमारा अगला प्रश्न है, प्रोटीन संश्लेषण में निम्न कोशिकाओं में से किसकी भूमिका अधिक महत्वपूर्ण है? तो इसमें जो भूमिका महत्वपूर्ण है वह है अंतःप्रद्रव्यी जलिका और राइबोसोम को। ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में पूछे जाने की संभावना भी है। हमारा अगला प्रश्न है, प्रेशर कुकर में खाना पकाने का समय घट जाता है, क्यों घट जाता है ये आपको बताना है। तो यह घट जाता है क्वथनांक में उन्नयन के कारण। दोस्तों ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है और एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं और इन प्रश्नों को अक्सर स्टूडेंट सही करके आते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, प्रेशर कुकर में खाना शीघ्रतापूर्वक बन जाता है, क्यों बन जाता है ये आपको बताना है। तो वहाँ पे बढ़ा हुआ दाब क्वथनांक को बढ़ा देता है, इसलिए खाना जल्दी पक जाता है। हमारा अगला प्रश्न है, जैव कोशिका का कौन सा भाग पावर हाउस कहलाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये सभी क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाने की ज़्यादा संभावना है। तो यह है माइटोकॉन्ड्रिया। हमारा अगला प्रश्न है, दवा बनाने के काम आता है, तो दवा बनाने का काम आता है बेंजोइक अम्ल। हमारा अगला प्रश्न है, सबसे अधिक संख्या में किस तत्व के यौगिक हैं? तो वह तत्व है कार्बन। हमारा अगला प्रश्न है, हैबर विधि से अमोनिया के निर्माण में निम्न उत्प्रेरक प्रयोग में लाया जाता है, क्या कौन सा उत्प्रेरक उपयोग में लाया जाता है ये आपको बताना है हैबर विधि में। तो हमारा इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा लोहा। हमारा अगला प्रश्न है, पेट्रोल में विषैला मिश्रण पदार्थ है, कौन सा विषैला मिश्रण पदार्थ है ये आपको बताना है। तो वह पदार्थ है टेट्रा एथिलीन लेड। हमारा अगला प्रश्न है, निम्न में से किस कोशिकांग को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है? तो वह कोशिका है माइटोकॉन्ड्रिया। दोस्तों ये क्वेश्चन तो इतनी बार पूछा जा चुका है जो कि आप पूछें ही मत। जो भी एग्जाम होते हैं उसमें साइंस के प्रश्न पूछे जाते हैं, उन प्रश्नों में ये प्रश्न होता ही है। तो इन इस प्रश्न को आप याद कर लेंगे कि माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका का पावर हाउस है। हमारा अगला प्रश्न है, प्लाज्मा झिल्ली बनी होती है, तो यह किसकी बनी होती है ये आपको बताना है। तो यह बनी होती है लिपिड से और प्रोटीन से, यानी ऑप्शन नंबर डी इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं, इसलिए आप वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में इस प्रश्न को भी रखेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाएंगे ही जाएंगे। पादप कोशिका जंतु कोशिका से किस प्रकार भिन्न है? तो पादप कोशिका जंतु कोशिका से भिन्न है कोशिका भित्ति के द्वारा।
ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाएंगे, इसलिए आप ये भी इम्पोर्टेंट में ही रखेंगे। ऐसे तो सभी इस वीडियो में पूछे गए प्रश्न वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, पर इन प्रश्नों पर मैं इसलिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगा दे रहा हूँ क्योंकि ये एग्जाम में पूछे जाने की बहुत ज़्यादा संभावना है। तो इन प्रश्नों को आप बार-बार देख लें। हमारा अगला प्रश्न है, शुष्क धुलाई के काम आता है, क्या आता है ये आपको बताना है। तो यह काम आता है बेंजीन के। हमारा अगला प्रश्न है, सिरका का रासायनिक नाम है। दोस्तों ये question very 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 important question है जो कि एग्जाम में पूछा ही जाएगा। तो सिरका का रासायनिक नाम है यह है एथेनोइक एसिड। हमारा अगला प्रश्न है, नायलॉन है, तो नायलॉन क्या है ये आपको बताना है। तो यह है पॉलीएमाइड। ये सभी प्रश्न एग्जाम में पूछे गए प्रश्न हैं और बार-बार पूछे भी जाते हैं। अगला प्रश्न है, रबड़ के संश्लेषण में निम्न का प्रयोग किया जाता है, किसका प्रयोग किया जाता है ये आपको बताना है। तो यह प्रयोग किया जाता है आइसोप्रीन का। हमारा अगला प्रश्न है, सोने के आभूषण बनाते समय इसमें मिलाया जाता है, क्या मिलाया जाता है ये आपको बताना है। तो इसमें मिलाया जाता है तांबा। हमारा अगला प्रश्न है, नायलॉन बनाने में प्रयुक्त कच्चा पदार्थ है। तो नायलॉन बनाने में प्रयुक्त कच्चा पदार्थ कौन सा है? तो यह है एडिपिकी अम्ल, सॉरी एडिपिक अम्ल। हमारा अगला प्रश्न है, मोमबत्ती का जलना क्या कहलाता है? तो मोमबत्ती का जलना कहलाता है रासायनिक परिवर्तन। दोस्तों ये क्वेश्चन भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम में पूछा ही जाएगा। हमारा अगला प्रश्न है, कितना तापमान होने पर पाठ्यांक सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमानियों में एक ही होगा? तो यह होता है कितना, ये आपको बताना, तो यह होता है माइनस चालीस डिग्री। दोस्तों इन प्रश्नों को आप सोच रहे होंगे सभी प्रश्नों में वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगा दिया जा रहा है जो कि ये सब पूछे जाएंगे, तो नहीं, आपके एग्जाम के शिफ्ट होते हैं बहुत सारे, उन शिफ्टों में ये प्रश्न पूछे जाएंगे अलग-अलग वे से, लेकिन पूछना एकदम तय है। इसलिए इन प्रश्नों को आप याद रखेंगे। आपके कौन से शिफ्ट में एग्जाम है ये तो मुझे नहीं पता, मगर कुछ ना कुछ प्रश्न आपको हर वीडियो से हमारे द्वारा आपको मिल जाएगा जो कि आपको एग्जाम में याद करके चला जाना और सही उत्तर करके आना है। हमारा अगला प्रश्न है, जल का घनत्व ताप के साथ परिवर्तित होता है, जिससे जलीय प्राणी को ठंडे जल में रहने में मदद मिलती है। जल का घनत्व किस ताप पर महत्तम होता है? तो यह होता है चार डिग्री सेल्सियस पे। ये तो एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम में पूछा ही जाएगा, ये आप नोट कर लेंगे। हमारा अगला प्रश्न है, जब पानी को पानी में में से 10 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म किया जाए, जब पानी को 10 डिग्री सेंटीग्रेड तक गर्म किया जाता है तो इसका आयतन क्या होता है ये आपको बताना है। तो इसका आयतन पहले घटेगा और तब बढ़ता है, ये आपको याद रखना है। ये भी एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जो कि पूछा ही जाएगा। हमारा अगला प्रश्न है, मोटर कार में शीतलन तंत्र किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो यह कार्य करता है केवल संवहन पर। हमारा अगला प्रश्न है, सौर प्रकाश में सर्वाधिक सामान्य प्रकार की विकिरण ऊर्जा जो मनुष्य में त्वचा की धूप ताम्रता का कारण होती है क्या कहलाती है? तो वह कहलाती है पराबैंगनी विकिरण। हमारा अगला प्रश्न है, प्रेशर कुकर में खाना कम समय में पकता है क्योंकि, ऐसा कैस क्यों होता है ये आपको बताना है। तो ऐसा इसलिए होता है क्योंकि अधिक दाब के कारण उबलते पानी का ताप बढ़ जाता है, इसलिए ऐसा होता है। हमारा अगला प्रश्न है, प्रेशर कुकर में भोजन कम समय में तैयार हो जाता है, क्यों तैयार हो जाता है ये आपको बताना है। तो यह हो जाता है जल का क्वथनांक बढ़ जाता है। हमारा अगला प्रश्न है, थर्मोस्टेट का प्रयोजन क्या है? तो थर्मोस्टेट का प्रयोजन है तापमान को स्थिर रखना। दोस्तों ये सभी प्रश्न एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं और मैं इसीलिए इन प्रश्नों पे भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लगा दे रहा हूँ ताकि ये क्वेश्चन जब आपके एग्जाम में आए तो आपको याद रहे कि मैंने आपको ये प्रश्न बताया था। हमारा अगला प्रश्न है, हमारे शरीर की लघुत्तम हड्डी है, मतलब छोटी हड्डी कौन सी है? तो वह होती है कान की हड्डी। कौन सी होती है ये आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। हमारा अगला प्रश्न है, नाभिक के अलावा कोशिका के किस कोशिकांग में डीएनए होता है? तो यह होता है माइटोकॉन्ड्रिया में। ये क्वेश्चन भी काफ़ी एग्जाम में पूछा जाता है, इसलिए आप ये भी क्वेश्चन को वेरी वेरी इंपॉर्टेंट में रखेंगे। हमारा अगला प्रश्न है, रेफ्रिजरेटर में खाद्य पदार्थ ताज़ा रखने हेतु सुरक्षित तापमान है कितना है ये आपको बताना है। तो यह है चार डिग्री सेल्सियस, यानी कि ऑप्शन बी। तो दोस्तों यहीं पे हमारे इस वीडियो का 40 प्रश्न पूरा होता है। आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताएंगे। और मैं अब आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।